हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल Current study पर स्वागत है। दोस्तों मैं B T U P dot A C dot in की official website पर हूं इस समय। तो यहां पर एक ऑफिशियल नोटिस जारी हुआ है, वही चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि आपके कहीं, कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट से जुड़ा हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये पहला जो नोटिस है, पहली लिंक लेटेस्ट न्यूज में ले यहाँ पर देख सकते हैं। नोटिस फॉर मार्क्स है, entry of practical marks है ओनली फॉर फाइनल सेमेस्टर या फिर फाइनल ईयर। नेक्स्ट पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान दीजिए कि sessional marks for the all the semester, अर्थात जो सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के हैं या फिर वार्षिक परीक्षा प्रथम वर्ष के छात्र हैं उनके सेशनल मार्क्स और रिजल्ट से जुड़ी हुई ये नोटिस है। तो इसके यहाँ पर क्लिक करते हैं, इसको डाउनलोड करते हैं। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली ये डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होने लगेगा और यहाँ पर ये आपका डाउनलोड हो रहा है दोस्तों। जैसे ही डाउनलोड होता है मैं आपको नोटिस के बारे में बताता हूँ और आपके सामने नोटिस डाउनलोड हो चुकी है और देख सकते हैं ये 26 अगस्त को ये नोटिस जारी की गई थी। इसमें क्या विषय है पहले विषय आप देखिए, और भी कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट आपको बात बताना है जो यहाँ पर अपडेट आई है। उसमें और चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर किया गया कि सम सेमेस्टर सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के या फिर वार्षिक परीक्षा प्रथम वर्ष के जो छात्र हैं उनका सेशनल अंक प्रेषित किए जाने के संबंध में नोटिस जारी की गई है। ये नोटिस आपके कॉलेज के प्रधानाचार्य अर्थात निदेशक अर्थात प्रिंसिपल सर को ये भेजा गया है। तो यहाँ पर बी टी यू पी की तरफ से, बोर्ड की तरफ से जो भेजा गया है इसमें ये कहा जा रहा है कि वार्षिक परीक्षा के हैं या फिर सम सेमेस्टर सेकंड फोर्थ के हैं, इन सभी का सेशनल अंक भेजें। और डेट यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे। और ये जो यहाँ पर प्रैक्टिकल, ये जो आपका आ, मतलब आपको प्रमोट करने की जो बात थी, इसके लिए समिति बैठी थी 17 जुलाई को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात हुई थी कि आप सभी के सैद्धांतिक विषय के और प्रयोगात्मक विषयों के शैक्षिक अंकों को उनको आवश्यकता है। इसके लिए कॉलेज को बताया गया कि, कि इंस्टीट्यूट लॉगिन में सभी अध्ययनरत छात्र छात्राओं के सैद्धांतिक एवं प्रयोगात्मक विषयों के शैक्षिक अंक अर्थात सैद्धांतिक परीक्षा प्लस असाइनमेंट प्लस उपस्थिति भरे जाने हैं। उक्त अंकों की ऑनलाइन प्रविष्टि 27 अगस्त के अपराह्न से मतलब दोपहर से 5 सितंबर 2020 तक की जा सकेगी। इसमें आप सभी को निर्देशित किया जाता है कि निर्धारित तिथि 5 सितंबर 2020 तक प्रत्येक दशा में शैक्षिक अंकों की प्रविष्टि सुनिश्चित करना करना सुनिश्चित करें, जिससे परीक्षा फल अर्थात आपका रिजल्ट समय अंतर्गत घोषित किया जा सके। तो इसका मतलब दोस्त ये हुआ कि आपका जब 5 सितंबर तक यहाँ पर बोर्ड की तरफ से कहा गया आपके कॉलेज को कि 5 सितंबर तक आप हमें अपने जो स्टूडेंट हैं उन सभी का सैद्धांतिक परीक्षा प्लस असाइनमेंट उपस्थिति सब कुछ यहाँ पर भेजना आपको है, 5 सितंबर तक लास्ट डेट है। उसके बाद समझ सकते हैं हफ्ते से 10 दिन आपके रिजल्ट को आने में लग सकता है, जिस प्रकार से अनुमान है। लेकिन आपको बताना चाहूँगा एक अपडेट में जब कहा गया था दोस्त सचिव जी से हिंदुस्तान ई संवाद में बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि हम अगस्त के लास्ट में, लास्ट वीक में आपको जारी कर देंगे। लेकिन ये ऑफिशियल जब यहाँ पर अपडेट कर रहे हैं तो ज़्यादा इसी को मान्य होगा कि यहाँ पर अभी आपका इस हफ्ते रिजल्ट नहीं कह सकता आएगा, ये आपका रिजल्ट पाँच सितंबर के बाद ही आ जाएगा। क्योंकि ये जैसे बताएगा दोस्तों कि पाँच सितंबर तक जब यहाँ पर असाइनमेंट और सैद्धांतिक परीक्षा के सभी अंक भेजे जाएंगे तो उससे हफ्ते दस दिन बाद उसको फीडिंग करने में लगेगा, उसके बाद ही आपका रिजल्ट आ पाएगा। दूसरी यहाँ पर महत्वपूर्ण अपडेट या फिर महत्वपूर्ण सूचना की ओर चलते हैं। दोस्तों ये सूचना आपको ऑलरेडी पहले भी मैं बता चुका हूँ कि एक से पाँच सितंबर के बीच होगी प्रैक्टिकल परीक्षाएं। और साथ में दोस्त यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सेकंड फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, ये लाइन आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर जैसा बताया गया कि इसके साथ ही आप यहाँ पर देखिए, इसके साथ ही polytechnic में पढ़ने वाले प्रथम द्वितीय वर्ष के छात्रों की आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर मिलने वाले नंबर भी एक से पाँच सितंबर के बीच परिषद कार्यालय में भेजे जाएंगे। तो एक से पाँच सितंबर के बीच सेकंड फोर्थ सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं उन सभी का आंतरिक अंक कॉलेज के द्वारा बोर्ड को भेजा जाना है। और एक से पाँच सितंबर के बीच जो प्रैक्टिकल परीक्षा है ये फाइनल ईयर स्टूडेंट के लिए, जैसा आप देख सकते हैं polytechnic में अंतिम वर्ष छात्र छात्राओं के लिए जो प्रैक्टिकल परीक्षा है आपकी एक से पाँच सितंबर के बीच आयोजित होगी, जो कि यहाँ पर बताया गया छात्रों की यह परीक्षाएं पूर्ण रूप से ऑनलाइन होगी। यहाँ पर आपको कॉलेज यहाँ पर नहीं जाना है। एक से पाँच सितंबर के बीच जो आपकी होगी ये आपका पूर्ण रूप से ऑनलाइन कराया जाएगा। कोरोना के चलते दोस्त बताया गया प्राविधिक शिक्षा परिषद ने यह निर्णय लिया है कि छात्रों को प्रोजेक्ट संस्थान खुलने के बाद जमा कराने होंगे। अर्थात जो भी यहाँ पर फाइनल ईयर स्टूडेंट है उन सभी का जो प्रोजेक्ट है अभी नहीं जमा किया जाएगा, उनका कॉलेज ओपन होने के बाद यहाँ पर बोर्ड की तरफ से कहा गया है कि आपका प्रोजेक्ट जमा किया जाएगा। साथ में यहाँ पर अंतिम वर्ष के छात्रों की प्रैक्टिकल परीक्षाएं कराने के लिए तिथि जारी कर दी है। जैसा कि आप सभी को पता है आपके कॉलेज, देखिए इस सभी से रिलेटेड जो बात है इसके लिए आप अपने कॉलेज से ज़रूर जुड़े रहें। जो भी इन्फॉर्मेशन आ रही, बहुत से कॉलेज दोस्त गूगल फॉर्म के माध्यम से वहाँ पर प्रैक्टिकल परीक्षाएं अपनी करा रहे हैं, अब यहाँ पर गूगल मीट भी करा रहे होंगे। जैसे जो प्रोसेस हो अपने कॉलेज से आप संपर्क करते रहें। आगे इसमें यह बताया गया कि राजकीय संस्थान में पढ़ने वाले छात्रों की जो प्रैक्टिकल परीक्षाएं हैं कराने की जिम्मेदारी संस्थान की होगी, और जबकि प्राइवेट कॉलेज की जो प्राइवेट कॉलेज में राजकीय संस्थान से एक ऑब्जर्वर को नियुक्त किया जाएगा। अर्थात यहाँ पर जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनके लिए गवर्नमेंट कॉलेज से एक ऑब्जर्वर को नियुक्त किया जाएगा और साथ में परीक्षाएं संपन्न कराई जाएंगी उस ऑब्जर्वर के द्वारा। परिषद सचिव संजीव कुमार जी के मुताबिक 31 अगस्त तक अपने प्रैक्टिकल तैयार करने होंगे और इसे इंजीनियरिंग लगभग यहाँ पर जुड़े हैं जो इंजीनियरिंग से चौवन हज़ार सात सौ उन्नीस और फार्मेसी से बारह हज़ार आठ सौ इकसठ छात्र, कुल मिलाकर दोस्त सड़सठ हज़ार पाँच सौ अस्सी छात्र शामिल होंगे। और संजीव कुमार जी के मुताबिक ऑनलाइन माध्यम से ही परीक्षाएं लेंगे। छात्रों को प्रोजेक्ट संबंधी प्रेजेंटेशन देनी होगी। उन्होंने ये भी बताया कि अंतिम वर्ष के छात्रों के संस्थान खुलने के बाद अपने प्रोजेक्ट जमा करना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही polytechnic में पढ़ने वाले प्रथम और द्वितीय वर्ष के छात्रों को, जो कि हमने आपको बता दिया।
तो दोस्त, इस पूरी अपडेट का सारांश समझे तो कुल मिलाकर आपका 1 से 5 सितंबर के बीच फाइनल ईयर की प्रैक्टिकल परीक्षा होगी, जो कि ऑनलाइन होगी, और आपके कॉलेज ओपन होने के बाद आपको प्रोजेक्ट जमा करना अनिवार्य होगा, जैसा कि परिषद सचिव संजीव कुमार जी ने बताया। और साथ में यहाँ पर जो सेकंड फोर्थ सेमेस्टर के हैं उनका 5 सितंबर तक आंतरिक इंटरनल मार्क्स बोर्ड को भेज दिया जाएगा। उसके बाद आपका कह सकते हैं हफ्ते या 10 दिन में आपका रिजल्ट घोषित होने की पूरी संभावना होगी। किस प्रकार से वो काम करते हैं ये डिपेंड करेगा, लेकिन 5 सितंबर तक आपके इंटरनल मार्क्स भेज दिए जाएंगे। अब किसी प्रकार की अब तो आपको कोई कंफ्यूजन तो नहीं है कि दोस्त कि अब सेकंड फोर्थ सेमेस्टर प्रमोट है या नहीं। अब आपको फाइनली यहाँ पर डिसीजन जो है वो फैक्ट है, अब यहाँ पर प्रमोट है और आपका 5 सितंबर को जब इंटरनल मार्क्स भेज दिया जाएगा तब आप यहाँ पर आपको हफ्ते या 10 दिन में आपका रिजल्ट आ जाएगा। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक कर सकते हैं। आप polytechnic के छात्र हैं तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।